नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ राजकिशोर और News Tak पर राजनीति के आज के अंक में आपका बहुत बहुत स्वागत है। गुजरात चुनाव को लेकर इस समय काफी सरगर्मी है, प्रचार अपने बिल्कुल परवाज पर है और दावे प्रतिदावे पूरी तरीके से हर तरफ से ठोक कर किए जा रहे हैं। बीजेपी कह रही कि 27 वर्षों की उसकी जो सरकार है वो अक्षुण्ण रहेगी, कांग्रेस कह रही है कि भैया अंडर करंट है और इस बार हम सत्ता पलट कर रहेंगे और सत्ता में आकर रहेंगे। वहीं नई नवेली प्लेयर आम आदमी पार्टी कह रही कि झाड़ू चलेगी, ना बीजेपी ना कांग्रेस, हम एक नई सियासत लेकर आएँगे। खैर, ये दावे प्रतिदावे तो हैं, लेकिन एक दिलचस्प बात तो मैं आपको बता दूँ, सरकार बदले ना बदले, लेकिन गुजरात के ये चुनाव गुजरात की राजनीति की तासीर जरूर बदलेंगे, चेहरा भी बदलेंगे। कैसे? शायद आपने भी नजर फिराएँगे तो आपको समझ में आ जाएगा। क्योंकि देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने एक काम तो किया है, जो गलती वाम मोर्चा ने पश्चिम बंगाल में की थी, क्योंकि 32 वर्षों के बाद जब वो गए तो वापस लौट कर नहीं आए, लगातार वहाँ पर तृणमूल कांग्रेस ही चलती चली आ रही है। क्या गलती की थी वाम मोर्चा ने कि जो पुराने चेहरे थे, चाहे बुद्धदेव भट्टाचार्य या उससे पहले ज्योति बसु और तमाम जो पुराने नेता थे, उनके टिकट ही रिपीट होते रहते थे, उन्हीं को बार-बार दिया जाता था और कोई बदलाव नहीं किया था, कोई नया नेतृत्व सामने आने की बात नहीं थी। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने कम से कम टिकटों के मामले में ये काम करके दिया। और टिकट की बात जाने दीजिए, उन्होंने तो मुख्यमंत्री और पूरी कैबिनेट तक बदल कर रख दी। हालाँकि इसके विपक्ष में भी तमाम तर्क हैं, लेकिन ये जो उन्होंने किया, ये टिकटों के बंटवारे में भी किया और उसके पीछे भविष्य की दूरगामी रणनीति के भी संकेत हैं। और इसी दूरगामी रणनीति में एक बहुत ही राज की बात छिपी हुई है, वो ये कि अगर भारतीय जनता पार्टी का भविष्य इन चुनावों में जो भी हो, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के भविष्य यानी जो युवा चेहरे हैं उनका भविष्य भी ये चुनावी नतीजे तय करेंगे। कैसे? पहले तो आप ये समझिए कि 40 से 55 वर्ष तक के उम्मीदवारों को बीजेपी ने थोक के भाव टिकट दिए हैं। कोशिश की है कि चेहरा उनका नया दिखे, भले ही उनका ब्रांड मोदी है, मोदी के नाम पर ही वोट मांगे जा रहे हैं, लेकिन कम से कम स्थानीय स्तर पर नया नेतृत्व उभरे इसकी कोशिश दिखाई पड़ती है। और जाति और जो सामाजिक क्षेत्रीय संतुलन है उस पर भी उन्होंने बहुत ज्यादा ध्यान दिया है। अगर आप देखें तो बीजेपी के सबसे प्रमुख चेहरे इस समय कौन है? वैसे देखा जाए तो हर्ष सांघवी जो गृह मंत्री हैं, मात्र बत्तीस चौंतीस साल के हैं वो, और बहुत बड़े अंतर से सूरत से चुनाव जीत कर आते हैं और जिस तरीके से उनका कद बढ़ा है वो काफी महत्वपूर्ण है। लेकिन एक और बहुत बड़ा चेहरा जिसने पिछली बार पूरी तरीके से भारतीय जनता पार्टी को सबसे ज्यादा प्रभावित किया था और ज्यादा ताकत लगानी पड़ी थी चुनाव में, जो कांग्रेस में गए थे पाटीदार आंदोलन के जो सबसे बड़े उस समय चेहरे बने थे हार्दिक पटेल, वो हार्दिक पटेल इस समय भारतीय जनता पार्टी में हैं। और इसी तरीके से एक और चेहरा जो हार्दिक पटेल के साथ थे, जो ओबीसी का सबसे बड़ा चेहरा होते थे उस समय, वो अल्पेश ठाकुर वो होते थे। अब जरा ये तीन चेहरे देखिए जो चुनावी राजनीति में, चौथा पांचवा चेहरा भी, लेकिन इन तीन चेहरों पर जरा पहले बात करना जरूरी है। आते हैं सबसे पहले हार्दिक पटेल पे। देखिए, हार्दिक पटेल अपनी तेज तर्रार और फायरी स्पीच के लिए जाने जाते थे। अल्पेश ठाकुर भी किस तरीके से मोदी और शाह के खिलाफ बरसते थे, आपको याद होगा। इस समय वो भारतीय जनता पार्टी के खेमे में हैं। यहां ये समझना जरूरी है क्योंकि देखिए, भारतीय जनता पार्टी में नरेंद्र मोदी के समकक्ष जो भी कैबिनेट में लोग थे, धीरे-धीरे वो किनारे किए गए। यहां तक कि जो उनके बाद के लोग थे, मुख्यमंत्री तक, विजय रूपानी, आपको याद होगा भूपेंद्र सिंह चूड़ासामा जो उनके वरिष्ठ मंत्री थे, इसी तरीके से नितिन पटेल और प्रदीप सिंह जादौन जैसे नेताओं को बाहर, मतलब चुनावी राजनीति से बाहर का रास्ता दिखा दिया। कहा गया कि हम चुनाव नहीं लड़ना चाहते हैं, नए लोगों को मौका दिया जाना चाहिए। खैर, ये उनका पार्टी का अपना अनुशासन है, अंदरूनी मामला है। इन सब लोगों ने कहा कि हम चुनाव नहीं लड़ेंगे और ये नए चेहरे वहां पर चुनाव लड़ने आ गए। अब जरा इन तीन, तीन चेहरों पर बात करते हैं। जरा इसमें आप क्षेत्रीय और सामाजिक संतुलन देखिए। हार्दिक पटेल निश्चित तौर पे जो पाटीदार समाज, जिसकी तमाम नाराजगी, चाहे वो पाटीदार आरक्षण को लेकर हो या तमाम मुद्दों को लेकर, मुख्यमंत्री को लेकर रहा हो, इन सब मुद्दों को लेकर भारतीय जनता पार्टी की समस्याएं थी। लेकिन नरेंद्र मोदी की जो अपनी छवि थी और उनका जो ब्रांड था, उसके आगे ये सारी चीजें धराशायी हो गई। लेकिन पिछला चुनाव बहुत ही मुश्किल से भारतीय जनता पार्टी जीत पाई थी, इतनी मेहनत उसको पहले कभी नहीं करनी पड़ी थी, ये भी एक सच्चाई है। सीटों का आंकड़ा ही बताता है, 77 आई थी कांग्रेस की और 99 के फेर में, मतलब 100 का आंकड़ा बीजेपी क्रॉस नहीं कर पाई थी पूरी ताकत लगाने के बावजूद। लेकिन हार्दिक पटेल को वो यहां लेकर आ गए। अब हार्दिक पटेल कैसे इस समय भारतीय जनता पार्टी के लिए तुरुप का एक इक्का साबित हो सकते हैं, क्योंकि देखिए आज ही एक खबर आई है कि वो जो पाटीदार आंदोलन के समय में जो उन्होंने अपने 100 संयोजक बनाए थे, वो जब हार्दिक पटेल भारतीय जनता पार्टी में गए तो चूंकि वो सत्ता विरोधी स्वर और उसको लेकर मुखर होते थे, उनको आम आदमी पार्टी ने अपने साथ लेने की कोशिश की। उनमें ज्यादातर लोग आम आदमी पार्टी के लिए भी काम करने लग गए, बदलाव की बात करने लग गए, क्योंकि तब हार्दिक पटेल बदलाव की बात कर रहे थे, आज आम आदमी पार्टी बदलाव की बात कर रही है। लेकिन हार्दिक पटेल ने आज उन्हीं, उन्हीं 100 संयोजकों को भारतीय जनता पार्टी के साथ शामिल करा लिया, अपनी ये एक ताकत दिखा दी। और वो अहमदाबाद, माफ कीजिएगा, गांधीनगर की जिस सीट से वो चुनाव लड़ रहे हैं वो कांग्रेस के पास है।
अब ये सीट परंपरागत रूप से भी मतलब कांग्रेस के पक्ष में ही मानी जाती रही, लेकिन यहाँ पर हार्दिक पटेल ने चुनौती दी। अगर हार्दिक पटेल इस सीट से जीतते हैं तो जाहिर तौर पर वो अपनी उपयोगिता साबित करेंगे और उनका दावा भी भारतीय जनता पार्टी में ज़्यादा मजबूत होगा। इसी तरीके से अल्पेश ठाकुर की अगर आप बात करें तो अल्पेश ठाकुर पिछड़ा चेहरा है और आप ये समझ लीजिए कि चौवन फीसदी वोट गुजरात में पिछड़े समाज से आते हैं, तो अल्पेश ठाकुर कहीं ना कहीं युवाओं के बीच में वो संदेश देने के लिहाज से काफी महत्वपूर्ण है, क्योंकि नरेंद्र मोदी इस बार भी चुनाव में है, लेकिन अगले चुनाव में क्या नरेंद्र मोदी इसी तरीके से प्रचार कर पाएंगे या करेंगे, ये एक यक्ष प्रश्न भी बना हुआ है। तो ये चुनाव सिर्फ भारतीय जनता पार्टी ने इस बार जीतने के लिहाज से नहीं, आगे की रणनीति के लिहाज से भी पूरी अपनी गोटियां सेट की हैं। अब बात करते हैं हर्ष सांघवी की। निश्चित तौर पे इस समय गुजरात की राजनीति में जो सबसे दैदीप्यमान सितारा भारतीय जनता पार्टी में दिखाई पड़ता है वो हर्ष सांघवी दिखाई पड़ते हैं। हर्ष सांघवी के साथ यह है कि वो गृह मंत्री, जैसा मैंने आपको उनको बताया, और लंबे अंतर से जीतते हैं और वो जैन खुद हैं और मारवाड़ी या जो बिजनेस कम्युनिटी है उसको पूरी तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। तो आप देखिए, एक पाटीदार, एक पिछड़ा वर्ग और एक जैन, यानी पिछले, चाहे उसमें मारवाड़ी हो चाहे गुजराती, जो व्यवसायी समाज है उसको रिप्रेजेंट करते हैं, उनका प्रतिनिधित्व करते हैं। इसी तरीके से संगठन में उन्होंने क्या किया, प्रदीप सिंह बघेल, उनको महासचिव बना दिया, उनके हाथ में कमान दे दी। एक और शंकर चौधरी जो हैं उनको भी एक टिकट दिया, युवा चेहरा। ये सब युवा चेहरे मैं इसलिए आपको गिना रहा हूं कि कोशिश ये भारतीय जनता पार्टी की है कि गुजरात की जनता के बीच में संदेश दिया जाए कि वही पुराने चेहरे नहीं है, कुछ नए चेहरे भी उनके साथ में जुड़ रहे थे, खासतौर से अल्पेश ठाकुर और हार्दिक पटेल का तो साथ में आना महत्वपूर्ण बात है ही। अब देखिए दिलचस्प बात क्या है, अगर हम मान लें कि भारतीय जनता पार्टी का दावा सही है, अब ये चुनावी नतीजे अभी हम भविष्यवाणी बैठ के नहीं कर सकते हैं, ना ये नैतिक रूप से उचित होगा ना व्यवहारिक रूप से। हालांकि सर्वेक्षण जितने हैं वो अभी भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनते दिखा रहे हैं वहां पर, तो इस आधार पे मैं एक ये काल्पनिक व्यवस्था ले रहा हूं कि सरकार उनकी बन रही है। वैसी सरकार बनने में ये जो चेहरे हैं आपके, खासतौर से हर्ष सांघवी जो उनके पुराने चेहरे हैं, और हार्दिक पटेल और अल्पेश ठाकुर, इनकी क्या भूमिका होगी? क्योंकि देखिए, मुख्यमंत्री भले ही भूपेंद्र सिंह पटेल को इस समय घोषित किया गया हो, लेकिन जो भारतीय जनता पार्टी जिस तरीके से मुख्यमंत्री और पूरी कैबिनेट बदलती है, और भूपेंद्र सिंह पटेल की जो अपनी तबीयत, भूपेंद्र पटेल की तबीयत भी बार-बार खराब हो रही है इस दौरान, आप, आपने सुना ही होगा। तो इस स्थिति में साल डेढ़ या दो साल बाद भारतीय जनता पार्टी आगे की तैयारियों के मद्देनजर, यानी 2027 के मद्देनजर किधर जाने वाली है? क्योंकि देखिए, एक बात तो देखने वाली है, नरेंद्र मोदी के बाद से भारतीय जनता पार्टी का कोई भी मुख्यमंत्री वहां पर वो स्वीकार्यता नहीं बना पाया है। वो एक अलग बात है कि गुजरात में जिस तरीके का संगठन है और जिस तरीके के सामाजिक समीकरण है और उस सबके ऊपर ब्रांड मोदी, क्योंकि गुजरात की जनता निश्चित तौर पे मोदी को कमजोर होते हुए नहीं देखना चाहती, लेकिन मोदी भी सदा के लिए नहीं रहेंगे, ये बात सब जानते हैं पार्टी में। और इसी के मद्देनजर ये जो तीन चेहरे आप देख रहे हैं, और चौथा चेहरा भले ही चुनावी राजनीति में नहीं है, जो मैं बात कर रहा था प्रदीप सिंह बघेल की, वाघेला की, वो आप देखिए राजपूत समाज से आ जाते हैं, जैसे शंकर सिंह वाघेला होते थे। तो क्षत्रिय समाज आपको मैंने ओबीसी बता ही दिया, पाटीदार समाज, उधर वो आपने देखा कि वो बिजनेस कम्युनिटी को करते हैं। इसी तरीके से ब्राह्मणों के बीच में भी टिकट खुद देने की कोशिश की गई है। तो ये जो पूरा संयोजन या जो संतुलन बनाने की भारतीय जनता पार्टी ने कोशिश की है, तो उन युवा चेहरों के बीच में से कैसे वो आगे नेतृत्व निकालेंगे उसके भी प्रयास दिखाई पड़ते हैं। पर एक बात और दिलचस्प देखनी होगी, अभी अगर देखा जाए तो जो पार्टी के दो सबसे महत्वपूर्ण ताकत लोग केंद्र में हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह, उनके सबसे प्रिय हैं हर्ष संघवी। उसके साथ ही जो वहां पर प्रदेश अध्यक्ष हैं सी आर पाटिल, उनके भी प्रिय हैं हर्ष। ज्यादातर संघ के भी अगर नेताओं से आप बात करेंगे तो हर्ष उनके प्रिय हैं, लेकिन हार्दिक पटेल पाटीदार समाज से आते हैं और पाटीदार समाज लंबे समय से नेतृत्व न होने को लेकर बात करता रहा, चूंकि चिमन भाई पटेल के बाद से ये बात उठती चली आ रही थी। और चिमन भाई पटेल का जिक्र आया तो ये भी बताना जरूरी है कि चिमन भाई पटेल भी इस तरीके का कद हो गए थे कि उसके बाद वहां पर कांग्रेस में कोई उस तरीके का बड़ा नेता नहीं उभर कर आया और जिसका खामियाजा आज तक भुगतना पड़ रहा है कांग्रेस को, क्योंकि वहां गुजरात में नरेंद्र मोदी के जाने के बाद भी ऐसा कोई नेता नहीं आ पा रहा है जो वहां पर अपनी छवि इस तरीके की बना पाया हो कि वो चेहरे के रूप में उभर पाए। तो भारतीय जनता पार्टी ने जो एक कोशिश की है, शायद पश्चिम बंगाल में लंबे समय तक चली सरकार में किस तरीके से चेहरों को लेकर ऊब हो गई होगी, शायद वो एक सोच रही होगी, और गुजरात में भी किस तरीके से कांग्रेस ने एक बड़े चेहरे के बाद दूसरे चेहरे नहीं खड़े किए और कोई नयापन नहीं ला पाई, तो उसका खामियाजा आज तक उसको भुगतना पड़ रहा है। तो इन सबके मद्देनजर हार्दिक पटेल, हर्ष संघवी, अल्पेश ठाकुर और जो दूसरे नए चेहरे हैं, इन सबके बीच में प्रतिद्वंदिता देखने लायक होगी। तो हो सकता है कि सरकार जो आगे की बनेगी गुजरात में, अगर भारतीय जनता पार्टी की बनती है, तो ये प्रतिद्वंदिता भी देखने लायक होगी और इनके बीच में से नया नेतृत्व निकल सकता है। तो आज इतना ही, फिर होगी कल आपसे मुलाकात। नमस्कार।